ये जो blouse है ना, ये बैगलेस blouse है। कैसे बैगलेस? इसका लगभग 12 इंच गला है और यहाँ पर सोल्डर की पट्टी मात्र एक इंच है और ये Sleeveless blouse है। तो कटिंग किस प्रकार से करेंगे Sleeveless blouse की, आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। देखिए यहाँ पर गले की चौड़ाई मैंने तीन इंच रखी है और गला फिर भी आपका कभी भी सोल्डर से उतरेगा नहीं। इस प्रकार से मैंने कटिंग का एक तरीका बताया है। तो अगर आपको यह तरीका पसंद आता है तो वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Parag Tailor चैनल पर। देखिए दोस्तों, आज हम आपको ब्लाउज़ की कटिंग बताएंगे और ब्लाउज़ के अंदर यहाँ पर लगेंगे पैड, कैसे लगाएंगे वो भी देख लीजिएगा। ये देखिए ब्लाउज़ की लंबाई है तेरह इंच यानी थर्टीन, अपर चेस्ट इसका थर्टी टू है और फुल चेस्ट इसका है थर्टी थ्री और कमर है इसकी वेस्ट ट्वेंटी सेवन और सोल्डर इसका रहेगा फोर्टीन, आर्म होल इसका चौदह इंच रहेगा यानी फोर्टीन इंच, Sleeveless blouse रहेगा। और देखिए इस ब्लाउज़ की खासियत है, बहुत छोटी पट्टी रहेगी सोल्डर पर यानी एक इंच की, मतलब ये बैगलेस blouse है। ठीक है, पीछे इसमें गला है इलेवन पॉइंट फाइव जीरो और फ्रंट में गला है सेवन इंच। तो इस ब्लाउज़ की कटिंग करेंगे हम और ये ब्लाउज़ आपको स्टिचिंग करके भी सिखाया जाएगा। देखिए ये जो कपड़ा है इस पर हमको ब्लाउज़ बनाना है, तो हम क्या करेंगे, पहले इस कपड़े को रख देंगे साइड में। अब ये अस्तर का कपड़ा है, अस्तर के कपड़े पर हम ब्लाउज़ की कटिंग करेंगे। जो खुला वाला भाग है ना, ये अपने तरफ रहेगा। क्यों रहेगा? क्योंकि हमको इसका क्या कटिंग करना है, बैक पहले। ये देखिए अब मैंने यहाँ पर कपड़ा बिछा लिया है। अब इस पर लगाऊंगा मैं आधा इंच सिलाई के लिए एक्स्ट्रा, ऐसे अभी लगा लिया हमने। अब यहाँ से नीचे आधा इंच हमारा रहेगा दबाव का, इस प्रकार। यहाँ से हम तेरह इंच की रखेंगे लंबाई यानी यहाँ पर, और आधा इंच ऊपर दबाव का। तो इन दोनों को मार्क लगा लेंगे ऐसे। और यहाँ पर देखिए इस निशान को पूरा ऊपर तक मिला लीजिए। यहाँ से आप ढाई इंच चौड़ा रखिए गला ऐसे, और नीचे की तरफ रखेंगे तीन इंच चौड़ा गला। देखिए बिल्कुल बैक तरफ से ख़त्म गला है, यानी लगभग साढ़े ग्यारह इंच गले की लंबाई है। यहाँ रखेंगे ऐसे, और साढ़े ग्यारह कहाँ आ रहा है, यहाँ पर। देखिए ऊपर दबाव का छोड़कर इतना। अब इसको हम कर देंगे यहाँ पर एंड, इस प्रकार। अभी देखिए यहाँ पर लगाएंगे ऐसे गोल गले का निशान, इस प्रकार से। इसके सोल्डर की पट्टी हमको एक इंच रखना है, तो हम यहाँ क्या करेंगे, दो इंच रख लेंगे। ठीक है, एक इंच एक पॉइंट की रखेंगे लगभग। ये मैंने दो इंच रख लिया है। यहाँ से जो आर्म होल की लंबाई रखेंगे ना हम, वो रखेंगे मात्र पाँच इंच पर आर्म होल का निशान लगा लीजिए ऐसे।
इस तरह से। अभी देखिए इसका चेस्ट कितना है, 32, अपर चेस्ट 32 है, तो यहाँ से हम एक इंच कर लेंगे कम और डायरेक्ट यहाँ कितना ले आएंगे हम, 31। 31 के लिए हमें पौने आठ इंच यहाँ रखना है ऐसे, ठीक है। 31 के हिसाब से इसकी मैं कटिंग कर रहा हूँ। अभी यहाँ रखेंगे ऐसे सीधा और एक निशान थोड़ा सा बाहर, लगभग आधा इंच, और यहाँ पर आर्म होल को रखेंगे ऐसे और कर देंगे यहाँ पर ड्राइंग। देखिए इस प्रकार से, बस ऐसे आपको लगा लेना है निशान। अभी देखिए इसका आर्म होल 14 इंच का है, तो ये दबाव का छोड़ देंगे और यहाँ रखेंगे 7 पर और ऐसे देखेंगे, ये देखिए बिल्कुल बरोबर आ जा रहा है। अभी देखिए यहाँ पर हमको 1.5 इंच का देना है दबाव साइड के लिए। कमर कितनी है हमारे पास, कमर है 27, 27 का 1/4 होता है पौने सात इंच, एक इंच यहाँ पर डॉट का और एक इंच डेढ़ इंच यहाँ पर रहेगा दबाव मार्जिन। अब इसको हम निशान लगा देंगे ऐसे। ये हो गई हमारी बैक की ड्राइंग। अभी देखिए फ्रंट किस प्रकार से हम कटिंग करेंगे। ये यहाँ पर मैंने आधा इंच देखिए तिरछा कर दिया है और यहाँ पर लगाएंगे हम डॉट ऐसे। बस एक इंच का डॉट है हमारे पास, तो एक इंच ही हमको इसको लगाना है। अभी देखिए ये गला है हमारा, तो इस गले को हम कटिंग कर लेते हैं। अभी देखिए गला कटिंग हो गया है। अब इसके बाद हमको क्या कटिंग करना है, फ्रंट। देखिए अब फ्रंट की कटिंग करेंगे हम, तो यहाँ पर क्या करेंगे, सबसे पहले एक इंच नीचे लगभग सवा इंच हम यहाँ पर बढ़ा देंगे। अब ये जो बैग है ना हमारा, इसको यहाँ रखना है। ये देखिए बाहर करके जितना हमारे पास ये दबाव का था ना, ये बाहर निकाल लेंगे और ऐसे रखेंगे बराबर से, और यहाँ पर इसके बराबर एक निशान और एक निशान यहाँ से ऊपर, इस प्रकार से। आधा इंच मैंने यहाँ पर अभी बढ़ा कर रखा है। जब ये साइड का जेंट लगाऊंगा तब इसको मैं मेकअप कर दूंगा। अभी देखिए हमको क्या करना है, 7 इंच का लगाना है फ्रंट का गला। यहाँ पर लगाएंगे एक मार्क ऐसे और यहाँ से ऐसे मिला देंगे सीधा इस प्रकार से, ठीक है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर एक मार्क लगाना है ऐसे और यहाँ से 1.5 इंच के ऊपर एक और लगाएंगे मार्क इस प्रकार से। अभी ये जो ड्राइंग है ना, इसको ऐसे ही मिला देते हैं यहाँ तक। अब हमको क्या करना है, यहाँ पर <clears throat> यहाँ पर हमारे पास 32 चेस्ट है, अपर चेस्ट। इसके अंदर सेवन फाइव हम मिलाएंगे मार्जिन की, जो हमारा कपड़ा दबेगा ना क्रॉस प्रिंस कट के अंदर दोनों तरफ, ये सेवन फाइव, ठीक है। तो उसको मिलाकर हम यहाँ पर निशान लगाएंगे तो कितना हो जाएगा हमारे पास, पौने तैंतीस इंच। इसको थर्टी थ्री मान लेते हैं, यानी कितना आएगा हमारे पास एट पॉइंट टू फाइव, ठीक है। तो यहाँ पर एट पॉइंट टू फाइव लगाएंगे ऐसे निशान, और डेढ़ इंच की यहाँ पर रख देंगे मार्जिन, ठीक है। अब क्या करना है यहाँ पर देखिए, अब इसको अपन हटा देते हैं ऐसे इस तरह से। अब इस गोलाई को देखिए यहाँ से रखेंगे ऐसे सीधा और यहाँ पर लगा देते हैं ऐसे निशान। जैसे 32 का वन फोर होता है हमारे पास 8 इंच, 8 में हम सेवन फाइव मिलाएंगे तो कितना हो जाएगा सेवन फाइव। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, एट पॉइंट सेवन फाइव रखना है, ठीक है। ये मैंने रख लिया, ऐसे हमने यहाँ निशान लगा दिया। अब यहाँ से हमको लगाना है क्रॉस, और यहाँ कितना देंगे हम, यहाँ पर देंगे आधा इंच का डॉट, और यहाँ से देखिए ऐसे रखेंगे मिलाकर ऐसे, और इस फ्रेंच कर्व से यहाँ पर मिला देंगे हम गोलाई, देखिए इस तरह, ठीक है। ये प्रिंस कट कटिंग करेंगे, यहाँ से ऐसी ड्राइंग जाएगी। ये जो है निशान रहता है ये अलग हो गया है। अब हमको यहाँ पर क्या करना है, देखिए हमने यहाँ पर कितना रखना था एट पॉइंट सेवन फाइव, यानी इस जगह पर। अब थर्टी थ्री हमारा है चेस्ट, और इस पर हम एक इंच की देंगे लूजिंग, यानी ये कितना हो जाएगा थर्टी फोर। थर्टी फोर का वन फोर कितना आएगा एट पॉइंट फाइव जीरो। इसमें हम मार्जिन दबाव का सेवन फाइव मिलाएंगे, ठीक है। तो ये कितना हो गया, ये हो गया हमारे पास नाइन पॉइंट टू फाइव। अब यहाँ से देखेंगे हम, हमारा थर्टी थ्री चेस्ट है यानी सवा आठ, और ये एक सवा नौ, साढ़े नौ पर रख लेते हैं हम इसका बस्ट पॉइंट। अब यहाँ कितना रखना है हमको नाइन पॉइंट टू फाइव, ये देखिए इतना यहाँ पर, और डेढ़ इंच की यहाँ पर देंगे हम मार्जिन। यहाँ पर हमको रखना है साढ़े तीन, तो हम यहाँ पर पौने चार रखेंगे ऐसे, और ये होगा हमारे पास दबाव का, और ये कितना बचेगा मेरे पास थ्री पॉइंट फाइव जीरो। अब इस निशान को हम यहाँ पर मिला देंगे। ये देखिए ये यहाँ से मिलाना है जहाँ से हमारी कटिंग होगी, और एक निशान और मिलाएंगे यहाँ पर। ये देखिए ये निशान हमारा गलत है, है ना, ये सेंटर है।
अभी सेंटर से यहाँ लेंगे, ये बीच का हटा देंगे तो ये यहाँ पर से मेकअप हो जाएगा। अभी देखिए इसकी कमर कितनी है हमारे पास, यहाँ पर देखेंगे कमर कितनी है हमारे पास, कमर है इसकी ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन यानी पौने सात इंच। तो यहाँ से हमको कितना लगेगा, सवा दो इंच का नीचे भी टक्स। यहाँ पर कितना रखा है हमने, पौने चार इंच और एक पॉइंट। यहाँ पर भी रखेंगे पौने चार और एक पॉइंट ऐसे, और इस निशान को यहाँ से उतार देंगे सीधे। अब हमको यहाँ क्या करना है, हमारे पास कितना आया हुआ है, दो सवा दो इंच है हमारे पास, तो टू पॉइंट टू फाइव। यहाँ पर देखिए टू फाइव पर निशान लगाएंगे ऐसे। अभी देखिए यहाँ पर हमने मार्जिन का छोड़ा है ऊपर, तो नीचे भी तो मार्जिन का छोड़ना पड़ेगा ना, तो हमको क्या करना है, ऐसे लगाएंगे हम निशान, यहाँ पर भी लगा देंगे ऐसे ही निशान। अभी देखिए इसको हम क्या करते हैं, इसको कैसे मिलाएंगे, ये सभी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। अभी यहाँ देखेंगे ऐसे इस तरफ और एक डॉट लगेगा इस तरफ। क्या करना है आपको, ये जो निशान है ना यहाँ पर, इसको ऐसे मिला देंगे क्रॉस में, और इस निशान को यहाँ मिलाएंगे ऐसे आधा इंच बढ़ाकर। ध्यान दीजिए ये आधा इंच कौन सा है, जो यहाँ जाएगा, है ना, इतना बढ़ाकर आपको रखना है अगर आप इस प्रकार से प्रिंसेस कट ब्लाउज़ की कटिंग कर रहे हैं। अभी इसकी कटिंग कर लेता हूँ, फिर बताता हूँ आपको ये हमारे पास कितना तैयार आएगा। अभी देखिए ये कट गया। अब यहाँ से क्या करेंगे हम, थोड़ा सा कटिंग करेंगे अंदर की तरफ ऐसे, और यहाँ से ये बाहर, और यहाँ से इस तरफ ये हटा देंगे बीच का। अब ये बीच का भी हटाना है हमको, तो थोड़ा सा अंदर करके हम कटिंग कर लेंगे। अभी देखिए यहाँ से ऐसे, ये देखिए यहाँ पर ये मिला है ना, तो इसको भी हम ऐसे कटिंग कर लेंगे। अब ये कटिंग हो गया। अब ये जो थोड़ा सा आड़ा टेढ़ा है इसको भी सही ऐसे कर लेंगे। ये देखिए ये हो गया। अभी यहाँ देखेंगे हम इसको ऐसे पहले लगाकर, ये देखिए इतना, यहाँ से इसको कर लेंगे हम सीधा, ठीक है, ऐसे। अभी ये कटिंग हो गई हमारी ऐसे। ये फ्रंट यहाँ रखेंगे हम इस प्रकार आगे बढ़ाकर, ये देखिए ऐसे ये जमाया मैंने। अब इस भाग को कहाँ जमाना है, इस तरफ। ये देखिए ऐसे बरोबर दबाव मिलाकर ये रख लिया हमने। जैसे ही यहाँ पर दबाव मिलाकर मैंने यहाँ पर रखा है तो ये देखिए बिल्कुल आ गया है बरोबर यहाँ पर। ठीक है, देखिए कहाँ पर आ गया है बरोबर, इस जगह पर। तो इस प्रकार से आपको भी कटिंग मिलाना है। ये देखिए यहाँ पर ऊपर बढ़ा कर रखा था तो ये बरोबर आ रहा है। अगर ये नहीं बढ़ाते तो ये फिर आगे का भाग हो जाता छोटा। ठीक है, अभी यहाँ पर देख लेंगे कितना आ रहा है हमारा चेस्ट। ये देखिए सवा आठ, एट पॉइंट टू फाइव। अभी ऐसे लेंगे हम और यहाँ पर देखेंगे ऐसे मिलाकर पहले हम क्या करेंगे, इस भाग को यहाँ रखेंगे ऐसे और यहाँ देखेंगे हम ये, तो इसको भी हम ऐसे मिलाकर कर देंगे कटिंग। ये देखिए यहाँ पर इस प्रकार से। अब देखते हैं कमर कितनी आ रही है हमारी। यहाँ रखेंगे, इतना दबाव है हमारे पास और इतना इधर, इनको ऐसे मिलाकर रख लेंगे यहाँ पर। ये हो गया हमारा सेवन फाइव दबाव। और यहाँ से देखेंगे कितना आ रहा है हमारे पास इस जगह पर बरोबर सिक्स पॉइंट सेवन फाइव। ऐसे ये कमर बरोबर आ जाएगी। और यहाँ नापेंगे हम तो हमारा फ्रंट जो है सवा आठ वो बरोबर आ जाएगा। और यहाँ पर देखिए ऐसे रखेंगे तो ये जो है ना हमारा बस्ट पॉइंट वाला यानी चेस्ट, फुल चेस्ट, ये भी बरोबर आ जाएगा। इसी प्रकार से आपको भी ब्लाउज़ की कटिंग करना है। और यहाँ पर देखिए पट्टी कितनी छोटी है, तो इसको कटिंग करते कैसे हैं, बनाते कैसे हैं, नेक्स्ट वीडियो ज़रूर देखिएगा, आपको बहुत अच्छा लगने वाला है नेक्स्ट वीडियो।